इस वीडियो में Dr kc sinha eight class का 5.3 का 2 तक क्वेश्चन पहले देखे थे, लेकिन इस वीडियो में हम 3 से स्टार्ट करेंगे और ये पूरा देख लेंगे, ठीक है। चलो दोस्तों, स्वागत में चलो Rk math solution में चैनल को सब्सक्राइब नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो तीसरा नंबर क्वेश्चन, जो भी हमने पहले पढ़ा विभाज्यता का जो भी नियम पढ़ा उसी से रिलेटेड यहाँ पे उसी वो अगर पता है याद है तो ये क्वेश्चन बनेगा और समझ में भी आएगा। तो अगर वो वीडियो नहीं देखे तो देख लीजिएगा playlist में जाकर, वो सभी वीडियो मिल जाएगा। यहाँ पे बोल रहा है इतना जो संख्या है इसमें एक अंक की कौन सी संख्या जोड़ी जाए कि यह 5 से विभाज्य हो जाएगा। तो पता है 5 से विभाज्य का नियम क्या होता है कि अगर यह संख्या 5 से विभाज्य होगा तो उसका इकाई अंक पे या तो 0 होगा और या तो 5 होगा, ठीक है। तो इसके इकाई अंक में क्या जोड़ेंगे तो 5 से विभाज्य हो जाएगा, तो 8 है तो इसमें 5 तो होगा नहीं जोड़ने पर, ठीक है। लेकिन सबसे न्यूनतम संख्या में पता है कि 2 अगर इसमें हम ऐड कर देंगे तो 8 2 10 हो जाएगा और यहाँ पे लास्ट में 0 हो जाएगा और ये 5 से विभाज्य हो जाएगा। मतलब इस संख्या में हमको 2 ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। तो ऐसे देखकर बता देंगे, लेकिन यहाँ पे सोल्व करना है तो थोड़ा लिखना है कि हम, हम जानते हैं कि 5 से विभाज्य होने के लिए संख्या के इकाई स्थान पर 0 या 5 होना चाहिए। चूँकि इतना कि इकाई अंक शून्य होने के लिए न्यूनतम संख्या 2 होगा, ठीक है, होगा दिख रहा है, तो अतः अभी संख्या 2 होगा, ये आपका आंसर होगा। यहाँ पे बोला है कितना संख्या जोड़ा है तो आप ये भी लिख सकते हैं, अतः 2 जोड़ने पर 5 से विभाज्य वो संख्या हो जाएगा। चौथा नंबर क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित कथनों में कौन सत्य है और कौन असत्य है, यहाँ पे लिखें। तो पहला हम बोला यदि कोई संख्या 5 से विभाज्य है तो वह 10 से भी विभाज्य होगा, तो नहीं होगा, क्योंकि 5 से विभाज्य का नियम है कि लास्ट में 5 हो और या फिर शून्य हो, तो जो शून्य होगा उस वो तो 10 से विभाज्य हो जाएगा, लेकिन जिसमें लास्ट में 5 होगा वो 10 से विभाज्य नहीं होगा। जैसे 15, तो 15 से 5 से विभाज्य होगा लेकिन 10 से नहीं, ठीक है। लेकिन जो 10 से विभाज्य होगा वो 5 से भी विभाज्य हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा नहीं होगा तो ये असत्य होगा। यहाँ पे दूसरा में यदि किसी संख्या के अंकों का योग न 3 से विभाज्य है तो वह 9 से विभाज्य होगा। तो ये हम बताए थे उसी समय कि जो 3 से विभाज्य होगा वो जरूरी नहीं है कि 9 से विभाजित हो जाएगा, लेकिन जो 9 से विभाज्य होगा वो 3 से विभाज्य हो जाएगा। जैसे यहाँ पे 18 तो 3 से भी हो जाएगा, 9 से भी हो जाएगा, लेकिन आप यहाँ पे अगर हम 6 ले लें तो 3 दूनी 6 होगा, लेकिन ये 9 नहीं इसको काट सकता है। तो ऐसा नहीं है जो 3 से कटेगा वो 9 से भी कटेगा, नहीं कटेगा तो नहीं विभाज्य होगा, तो ये भी असत्य होगा। तीसरा में यदि किसी संख्या के अंकों का योग 3 से विभाज्य हो तो वह 6 से भी विभाज्य होगा। तो 6 से विभाज्य तक का नियम है 6 का गुणनखंड होता है 2 और 3, तो 6 से विभाज्य तक का नियम है कि 2 से भी विभाज्य हो और 3 से भी विभाज्य हो, ठीक है। तो 3 से जो विभाज्य होगा वो 6 से विभाज्य होगा नहीं होगा, उसके लिए उसको 2 से भी विभाज्य होना जरूरी है। तो जैसे कि अगर यहाँ पे कुछ भी संख्या लेंगे 5 4 9, 9 और नौ एक दस और दस पाँच पंद्रह। तो ये जो संख्या होगा वो तीन से तो कट जाएगा, लेकिन दो से नहीं कटेगा क्योंकि लास्ट में पाँच है। दो से कटने के लिए जीरो और पाँच होना चाहिए, तो ये संख्या सिर्फ तीन से कटेगा, तो तीन से कटेगा तो ये छः से नहीं कटेगा। अगर दो और तीन दोनों से ये संख्या कटता तो छः से भी कटता, तो यहाँ पे असत्य होगा, सिर्फ तीन से कटने से वो छः से कटना नहीं कटेगा, नहीं विभाज्य होगा, ठीक है, ये भी असत्य होगा। चौथा में यदि कोई संख्या दस और तीन से विभाज्य है तो वह संख्या तीन से विभाज्य तीस से विभाज्य होगा, तो हाँ होगा, क्योंकि दस या तीस है, अगर दस और तीन से विभाज्य है तो दस गुना तीस, तीस दस गुना तीन जो होता है वो तीस होता है, तो वो तीस से भी विभाज्य हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसका तीस का गुणनखंड हुआ ये दोनों। अब गुणनखंड से अगर ये इस गुणनखंड से अगर कोई जो भी संख्या कटेगा वो इससे भी कट जाएगा, क्योंकि तीस का गुणनखंड दस भी हुआ और तीन भी हुआ, तो इस प्रकार से हो जाएगा ये। तो यहाँ पे चौथा भी हो गया। पांचवा नंबर क्वेश्चन, यदि इतना का एक गुणज है, यदि इतना नौ का एक गुणज है जहाँ बाई एक अंक है तो बाई का मान क्या है। तो अगर ये नौ का गुणज ये संख्या है तो इसका मतलब नौ से विभाज्य होगा, ठीक है। यदि ये संख्या नौ से नौ का गुणज है, ये इक्कीस बाई और पाँच लिखा हुआ है, तो वह अगर नौ से नौ का गुणज है इसका मतलब नौ से विभाज्य होगा, क्योंकि नौ से नौ का गुणज का मतलब होता है नौ दूनी अठारह, नौ तिया सत्ताईस, इसमें नौ नौ जोड़ते चल जाएंगे तो ये जो सभी आएगा वो नौ का गुणज होगा, जो भी होगा वो नौ से विभाज्य होगा। तो यहाँ पे ये संख्या दिया हुआ है इतना नौ का गुणज है, इसका मतलब ये नौ से विभाज्य होगा। अगर ये नौ से विभाज्य है तो इसका अंकों का योग जो होगा वो नौ से विभाज्य होगा। तो यहाँ पे हम बाई का मान इसी तरह से निकालेंगे, क्योंकि दो एक तीन होता है और पाँच तीन आठ होता है, आठ होता है तो बाई का मान क्या होगा, तो यहाँ पे एक अगर हम लिख देंगे तो अंकों का योग नौ हो जाएगा, तो नौ से विभाज्य हो जाएगा और इसका एक गुणज हो जाएगा, तो बाई का जो मान होगा वो एक होगा, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरह से हम यहाँ पे लिखेंगे कि दी गई संख्या नौ से विभाज्य है अतः उसके अंकों का योग भी नौ से विभाज्य होगा। तो यहाँ पे दो plus one plus by plus five बराबर नौ से ये विभाज्य होगा, जो भी आएगा योग, ठीक है। तो यहाँ पे आया आठ प्लस बाई बारह नौ से विभाज्य है, तो यहाँ पे बाई का मान क्या होगा, अतः बाई बराबर एक रखने पर, क्योंकि एक ही रखेंगे तो वो नौ नौ से कटेगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक रखने पर आठ प्लस बाई जो है वो नौ से विभाज्य होगा, इसीलिए बाई बराबर एक आपका आंसर होगा। सिक्स नंबर क्वेश्चन, यदि इतना तीन का एक गुणज है तो सेम वही क्वेश्चन है, उसी तरह से क्वेश्चन बनाना है आपको जिस तरह से हमने पीछे अभी देखा। तो यहाँ पे सिर्फ यहाँ पे तीन का गुणज है, मतलब कि अगर तीन का गुणज है ये तो तीन से विभाज्य होगा, और तीन से विभाज्य है इसका मतलब जोड़ने पर अंकों का योग जो है वो भी तीन से विभाज्य होगा। तो यहाँ पे उसी तरह से बनाना है सेम, यहाँ पे तीन एक चार पाँच चार नौ होगा, ठीक है। नौ आएगा तो नौ आने के बाद में नौ तो विभाज्य है तीन से, तो नौ में क्या जोड़ेंगे तो विभाज्य होगा। तो यहाँ पे नौ तो ऐड करके आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम जीरो भी जोड़ेंगे तो ये तीन से विभाज्य होगा, और उसके बाद में जीरो और तीन भी जोड़ेंगे तो भी यहाँ पे विभाज्य होगा, ठीक है। एक अंक का ही संख्या ये है, तो तीन से भी जोड़ेंगे, अगर तीन भी उसमें ऐड करेंगे तो भी विभाज्य होगा, क्योंकि नौ आ रहा है तो नौ में अगर हम तीन भी जोड़ेंगे तो नौ तीन बारह आएगा, तो वो भी तीन से विभाज्य होगा। उसके बाद अगर हम छः जोड़े तो वो भी नौ छः पंद्रह हो जाएगा, वो भी विभाज्य होगा। फिर अगर नौ जोड़े तो वो भी विभाज्य होगा। यानी आपको जब इसको बनाना है तो लास्ट में इतना आंसर आएगा, ठीक है, इतना आपका यहाँ पे आंसर आएगा। तो इससे ऐसा ही क्वेश्चन हम अभी देखते हैं, आठवां नंबर क्वेश्चन उसी तरह से देखेंगे, ठीक है, तो आपको ये समझ में आ जाएगा। लेकिन वैसे ही सब कुछ लिखना है। यहाँ पे सातवां नंबर बोला है यदि तीन अंकों की संख्या इतना नौ से विभाज्य है तो x का मान, अगर नौ से विभाज्य इसका मतलब अंकों का योग नौ से विभाज्य होगा। सेम उसी तरीके से आप सभी को लिखना है यहाँ पे। तो अगर विभाज्य होगा तो चार दो छः है, तो छः है तो सिंपली यहाँ पर तीन ही होगा, क्योंकि छः तो विभाज्य नहीं हो रहा है, तो यहाँ पर जीरो जोड़ेंगे तो नहीं होगा। लेकिन यहाँ पे एक ही एक्स का मान होगा, एक्स बराबर तीन, क्योंकि तीन रखेंगे तो यहाँ पे नौ हो जाएगा, नौ विभाज्य होगा। लेकिन यहाँ पे जो हम ऐड किए थे ऊपर में तो वो तो विभाज्य आया ही था, तो उसमें जीरो भी जोड़ेंगे तो भी विभाज्य, और तीन का गुणज तीन छः नौ भी जोड़ेंगे तो भी विभाज्य होगा। जैसे कि आठवां नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पे पाँच अंकों की संख्या यहाँ पे दिया हुआ है, तीन से विभाज्य है, तो ए का मान, तो अगर तीन से विभाज्य है तो इसका जो योगफल होगा वो भी तीन से विभाज्य होगा, मतलब संख्याओं का अंकों का योगफल जो होगा वो भी तीन से विभाज्य होगा। तो यहाँ पे देख लेंगे उसी तरीके से, दी गई संख्या तीन से विभाज्य है, अतः यहाँ पे लिखना अपने मन से ही लिखना है, अतः उसके अंकों का योग, अंकों का योग भी तीन से विभाज्य होगा। तो इसीलिए तीन प्लस फाइव और यहाँ पे ए है ये, और सिक्स प्लस फोर भी तीन से विभाज्य होगा। तो यहाँ पे जोड़ने के बाद आता है अठारह, तो अठारह तो तीन से विभाज्य है ही, तो यहाँ पे अगर हम ए बराबर जीरो भी रखेंगे तो भी विभाज्य होगा, तीन भी रखेंगे तो भी विभाज्य होगा, छः भी रखेंगे तो भी विभाज्य होगा, नौ भी रखेंगे तो भी विभाज्य होगा, ठीक है। उसके बाद अंकों का योग थोड़ी रखेंगे, मतलब एक अंक तो ही जीरो तीन छः और नौ ही होगा, ठीक है, इतना ही तो अंक होता है। तो यहाँ पे इस तरह से अगर आए अट्ठारह, जैसे कि यहाँ पे विभाज्य तो है ही, तो यहाँ पे क्या रखेगा, कुछ नहीं थोड़ी, यहाँ पे जीरो भी रखेंगे तो भी, तो यहाँ पे आपको लिखना ये नहीं है, यहाँ पे लिखना है ए का, ए के, ए के लिए मान, यहाँ पे लिखना आपको ये नहीं लिखना, ठीक है, ए के लिए मान जिससे अठारह प्लस ए तीन से विभाजित होगा होगा वह मान है, वह मान है ए बराबर जीरो तीन छः और नौ, इस तरह से लिखना है, ठीक है। यहाँ पे आपको लिखना है कि ए का मान, ए के लिए मान, ए के लिए, ए के लिए, ए के लिए वह मान, वह मान जिससे, जिससे जिससे 18 प्लस ए तीन से तीन से इतना लिख लिया, ठीक है, तीन से विभाज्य हो वह मान होगा ए बराबर जीरो तीन छः नौ, ठीक है, क्योंकि जीरो रखने पर भी वो तीन से विभाज्य होगा, तीन भी रखने पर और छः भी, मतलब इसका गुना छः तीन नौ, ठीक है, इसमें तीन तीन जोड़ने पर, तो ये सबसे वो विभाज्य होगा। तो इसी तरह से हमने पहले सेवन नंबर क्वेश्चन भी इस तरह से बनाना है, नहीं सिक्स नंबर, तो इसी तरह से लास्ट में लिखना, ठीक है, बाकी सब वैसे ही लिखना है। और अब नाइन नंबर क्वेश्चन पे यदि विभाजन एन विभाजन एन भागा दो से शेषफल एक प्राप्त होता है तो एन की इकाई का अंक क्या होगा। तो अगर कोई एन संख्या है और दो से हम अगर इसमें भागा दे रहे हैं तो शेषफल अगर एक प्राप्त हुआ तो एन की इकाई अंक क्या होगा। तो एन का इकाई अंक अगर दो से हम भागा दे रहे हैं तो कोई भी संख्या में, तो वो सिंपल एन का अगर एक शेषफल बच रहा है तो वो विषम होगा, ये तो आप आपको भी पता हो जाएगा, क्योंकि दो से भागा देंगे तो अगर सम रहेगा तो, तो वो पूरा पूरी कट जाएगा, ठीक है, यानी उसमें से एक ज़्यादा रहेगा अर्थात विषम रहेगा, ठीक। तो या तो वहाँ पे तीन होगा, ठीक है, या तो तीन होगा ताकि एक बार में कटे, या तो फिर तीन होगा, या तो सात होगा द्वितीय छः, या फिर दो चौ आठ तो नौ होगा, ठीक है। तो इस तरह से हो सकता है, और दो दूनी चार एक पाँच भी हो सकता है। तो इस तरह से यहाँ पे हो सकता है। तो संख्या यहाँ पे चूँकि संख्या एन को दो से भाग देने पर देने पर शेष एक आता है, अर्थात संख्या का इकाई अंक विषम होगा। इसका मतलब यह हुआ कि उसका इकाई अंक विषम होगा, अतः एन का इकाई अंक एक तीन पाँच सात नौ में से कोई भी हो सकता है। विषम ये मतलब विषम संख्या है जो कोई भी हो सकता है, इकाई अंक एक भी हो सकता है। तो सपोज कोई भी इधर संख्या होगा आठ चार एक है, तो यहाँ पे अगर हम भागा देंगे तो ये एक शेषफल बच जाएगा, ठीक है। तीन पाँच सात नौ में से कोई भी हो सकता है, तो ये होगा। दसवां में यदि विभाजन एन में दो से को मतलब भागा होगा तो कोई शेष प्राप्त नहीं होता, अर्थात शेषफल जीरो हो, तो एन की इकाई अंक क्या होगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि शेषफल दो से नहीं बच रहा है, इसका मतलब यहाँ पे सम होगा। सम होगा मतलब कि या तो दो होगा, या तो चार होगा, या तो छः होगा, या तो आठ होगा, ठीक है, या तो जीरो होगा। जीरो भी हो सकता है, यहाँ पे जीरो दो चार छः आठ संख्या के पीछे इकाई अंक पर होगा तो वहाँ पे शेषफल नहीं बचेगा। ये पीछे भी हम लोग पढ़े हैं कि विभाज्यता का नियम में भी ये सब पढ़े हैं, तो विभाजित हो ही जाएगा तो जीरो बचेगा। तो यहाँ पे लिखेंगे संख्या एन को दो से भाग देने पर संख्या पूर्णतः विभाजित हो तो संख्या का इकाई अंक एक सम संख्या होगी। ये पढ़े पीछे अतः इसका इकाई अंक जीरो चार छः आठ में से कोई एक हो सकता है।
ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, इतना चार से विभाज्य है जहाँ एक एक अंक है, ए जो है एक अंक है, तो एक का मान क्या होगा। तो यहाँ पे एक कोई अंक है, चार का तक नियम पढ़े हैं कि लास्ट का जो दो अंक होता है वो अगर चार से विभाजित हो तो ये टोटली संख्या विभाजित होगा। तो लास्ट में हमारा जो संख्या है वो ए और फोर आया, तो यहाँ पे हम एक अगर रखेंगे तो चार से विभाजित नहीं होगा, लेकिन दो रखेंगे तो वो हो जाता है चौबीस हो गया, ठीक है, चौबीस हो गया। और भी कुछ रख सकते हैं, जैसे यहाँ पे अगर हम तीन रखेंगे तो नहीं चार से लगेंगे, चार रखेंगे तो चार से ग्यारह चौ चौवालीस हो जाएगा, तो तीन चार रखेंगे तो भी हो जाएगा चौवालीस एक के स्थान पे, ठीक है। पाँच रखेंगे तो नहीं हो सकता, लेकिन छः रखेंगे तो हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे छः रखेंगे तो भी हो जाएगा। उसके बाद सात रखेंगे तो नहीं होगा, लेकिन आठ रखेंगे तो हो जाएगा, ठीक है, चौरासी, ये भी कट जाएगा चार से। फिर नौ रखेंगे तो नहीं होगा, और अब तो कोई संख्या नहीं बचा, सिर्फ जीरो बचा, तो जीरो रखेंगे तो भी हो जाएगा, क्योंकि जीरो रखेंगे तो जीरो और चार बचेगा, मतलब ये सिर्फ चार ही है और चार से भागा देंगे तो हो जाएगा। तो इतना होगा। तो यहाँ पे लिखेंगे संख्या इतना चार से विभाज्य है तो विभाज्यता के नियम के अनुसार संख्या का अंतिम दो अंक ए चार जो है वे चार से विभाज्य होगा। तो अतः ए का संभावित मान जो हो या तो जीरो होगा तो भी चार से विभाजित, दो होगा, चार होगा, छः होगा, आठ होगा, यानी सभी सम संख्या यहाँ पे होगा तो वो चार से विभाजित हो जाएगा। और अब हम बारह नंबर यहाँ पे क्वेश्चन देखेंगे। तो यदि इतना नौ से विभाज्य हो तो ए का मान ज्ञात करना। नौ से विभाज्य है मतलब कि इसके संख्या अंकों का योग भी नौ से विभाज्य होगा, तो इसी से हम यहाँ पे निकालेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले नौ एक दस, दस छः सोलह, और सोलह जो सात होता है वो तेईस होता है, तो तेईस और यहाँ पे क्या घट रहा है, तेईस में अगर एक जोड़े तो नहीं, चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस, इसका मतलब चार अगर हम जोड़े उसमें एक के जगह पे अगर चार होता तो ये सत्ताईस हो जाता और नौ से कट जाता। तो यहाँ पे नज़दीकी मान यहाँ पे चार ही है तो चार इसका आंसर होगा। तो संख्या नौ से विभाज्य है, अतः संख्या के सभी अंकों का योग नौ से विभाज्य होगा। संख्या नौ से विभाज्य है अगर है तो ये इसके अंकों का, संख्या के अंकों का सभी अंकों का योग नौ से विभाज्य होगा, ठीक है। जैसे कि सात छः ए नौ प्लस वन, यहाँ नौ से विभाज्य होगा तो इसका जो योगफल है तेईस प्लस ए है जो नौ से विभाज्य होगा। कब होगा, जब ए के स्थान पे अतः ए बराबर चार रखने पर तेईस प्लस ए नौ से विभाज्य होगा, क्योंकि ए रख चार रखने पर तेईस चार सत्ताईस होता है और नौ तीन सत्ताईस कट जाएगा, तो ए बराबर चार आंसर होगा। तेरह नंबर, बिना भाग दिए बताएं कि इतना जो है से भाग देने पर शेषफल क्या होगा। तो शेषफल ग्यारह से विभाज्यता का नियम हमने पढ़ा था, अगर विभाज्य होगा तो ही शेषफल पता होगा। तो यहाँ पे अगर ये संख्या का अगर शेषफल कुछ बच रहा है, शेषफल क्योंकि पूछ रहा है, अगर शेषफल बच रहा है इसका मतलब इसमें कुछ फालतू होगा, ग्यारह से भागा देने के बाद कुछ बचेगा वही। तो यहाँ पे हमने ग्यारह का विभाज्यता का नियम पढ़ा, सम संख्याओं के मतलब सम स्थानों के अंकों का योग और विषम स्थानों के अंकों का योग का अंतर अगर जीरो आए या फिर ग्यारह का गुना जाए, ग्यारह बाईस चौवालीस कुछ भी आए तो उसका जो शेषफल है वो कुछ नहीं बचेगा, मतलब वो विभाज्य हो जाएगा।
ठीक है, हमें पूछ रहे हैं यहाँ पे शेषफल, तो हम इसी इसी रूल का फॉलो करेंगे। और अगर इसका अंतर जो है, अंतर समस्थानों अंकों का जो योग है और उसका विषम स्थानों का अंकों का योग का अंतर अगर, तो यहाँ पे शेषफल कुछ बचेगा तो यहाँ पे ग्यारह का गुना जो होगा उससे ज़्यादा आएगा, ठीक है। और ग्यारह का गुना का अगर जितना फालतू आएगा वही यहाँ पे शेषफल होगा, ठीक है, तो वही शेषफल होगा यहाँ पे। तो यहाँ पे हम जानते हैं कि ग्यारह से विभाज्य होने के लिए संख्या समस्थानों के अंकों संख्या का समस्थानों का अंकों का योग तथा विषम स्थानों के अंकों का योग का अंतर जीरो या ग्यारह का गुणज होता है। तो समस्थानों के, इसीलिए यहाँ पे इस तरह से लिखेंगे, इसीलिए समस्थानों के अंकों का योग माइनस विषम स्थानों के अंकों का योग इधर लिखना है, ठीक है। तो समस्थान यहाँ पे हो गया नौ, क्योंकि समस्थान एक हो गया, तीन हो गया, तो यहाँ पे आठ है, फिर पाँच हो गया, सात है, फिर छः है और फिर तीन है। यहाँ पे इस तरह से समस्थान में जो भी था इसको लिख लिया, विषम स्थान में जो भी था इधर लिख लिया। तो समस्थानों का योग आया तैंतीस और विषम स्थानों का योग आया बारह, दोनों का अंतर करेंगे तो इक्कीस आया। इक्कीस को अगर हम ग्यारह का गुना अगर छाटते तो एक ही सिर्फ ग्यारह आता है, ग्यारह इधर आया और दस इधर आया, मतलब ये दस फालतू हो गया, ठीक है। ग्यारह तो होता वो कट ही जाएगा, तो यहाँ पे दस बच जाएगा, अतः शेष जो है वो दस बचेगा, ठीक है। तो यहाँ पे चौदह नंबर जो कि यहाँ पे लास्ट है, तीन अंकों की एक संख्या लिखना, अपना मन से ही लिखना, तीन अंकों की एक संख्या, इसका आंसर कुछ भी हो सकता है। तो तीन अंकों की एक संख्या लिखना, इसमें पहला में बोला दो से विभाज्य हो लेकिन चार से विभाज्य नहीं हो, तो दो से विभाज्यता का नियम है जिसके लास्ट में जीरो हो और चार, जिसके लास्ट में जीरो हो और या फिर कोई भी सम संख्या हो वो दो से विभाज्य होगा। लेकिन चार का विभाज्यता का नियम है कि जो संख्या का लास्ट का दो अंक चार से विभाज्य हो जाए, तो ऐसा हम बहुत सारे संख्या लिख सकते हैं, बहुत सारे अंदाजे यहाँ पे शुरू में लिखेंगे और लास्ट में हम वैसी संख्या लिखना है, सम ही लिखना है, लेकिन ध्यान देकर लिखना है कि ये चार से विभाजित ना हो, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम छः लिख देते हैं तो लास्ट में विभाजित होगा, चार इकाई चार नहीं होगा, तो ये भी हो जाएगा एक संख्या मान लेंगे। या भी कोई भी संख्या लिखेंगे लास्ट में जीरो लिख देंगे तो ये दो से तो कट जाएगा, लेकिन चार से थो चार से नहीं कटे, लेकिन यहाँ पे चार दो को चालीस कट रहा है तो यहाँ पे हम तीन कर देंगे तो यहाँ पे तीस हो जाएगा तो नहीं कटेगा, ठीक है। तो इस तरह से कोई भी संख्या हम लिख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे ये है, ये है और ये है, तो ये सब नहीं कटेगा, इनमें से कोई भी एक लिख सकते हैं। इसमें दूसरा नंबर में तीन से विभाज्य हो लेकिन छः से नहीं, तो छः से विभाज्यता का नियम है दो और तीन दोनों से कटना चाहिए, तो हमको तीन से विभाज्यता का नियम योगफल सिर्फ तीन से विभाजित होना चाहिए कोई भी संख्या, जैसे पाँच चार नौ हम लोग जोड़ते हुए लिखेंगे पाँच चार नौ एक दस और दस पाँच पंद्रह, तो ये तो तीन से कट जाएगा क्योंकि योगफल पंद्रह है, लेकिन ये दो से नहीं कटेगा तो छः से भी नहीं कटेगा, तो ये भी एक एग्जाम्पल हो सकता है। ऐसा हम लिख देंगे नौ एक दस और दस और दो बारह लिख दिए, तो बारह लिख दिए तो तीन से तो कट जाएगा, मतलब योगफल तो बारह है लेकिन दो लास्ट में तो दो से भी कट जाएगा, तो ये छः से भी कट जाएगा, तो ये नहीं होगा, ठीक है। तो उम्मीद करता है आपको सभी समझ में आ गया होगा, और वीडियो को लाइक नहीं तो लाइक कर दीजिएगा और कमेंट भी कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।